तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे पास एक ओप्पो का फ़ोन है, तो इसमें पासवर्ड लॉक है। तो सबसे पहले इसका मॉडल चेक करने के लिए इमरजेंसी में जाके star hash eight double nine hash press करना है। तो इसका मॉडल यहाँ पे आप सॉफ्टवेयर वर्जन में जाके इसको सिंपली आप गूगल करेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा। तो ये Oppo A1k है, तो इसका हम जो है फैक्ट्री रीसेट करने वाले हैं इस फ़ोन का। तो चलते हैं आपको दिखाते हैं, पीसी के स्क्रीन पे चल के आपको बताते हैं। तो उससे पहले आपको फ़ोन को यहाँ पे पावर ऑफ कर लेना है। तो पावर ऑफ कर देने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है वो मैं बताऊँगा। तो चलते हैं पीसी के स्क्रीन पे आपको बताते हैं। ओके, तो सबसे पहला काम है आपको एंटीवायरस को आपको डिसेबल करके रखना है, आपने रियल टाइम प्रोटेक्शन को ऑफ करके रख लेना है। उसके बाद ये फोल्डर मिलेगा, तो ये फोल्डर में आपको चार फाइल मिलेगा। ओके, तो इस फाइल को मैंने ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट करके रख लिया है, आपको समझाने के लिए फिर भी मैं आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करके बता देता हूँ। येस टू ऑल करेंगे, ऑलरेडी हमारा एक्सट्रैक्ट है इसलिए यहाँ पे ये बता रहा है। ओके, उसके बाद ये जो लिप ड्राइवर है, अगर आपके पीसी में ये इंस्टॉल नहीं है तो सबसे पहले इसको आप एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। ओके, ऑलरेडी मैंने इसको भी एक्सट्रैक्ट करके इंस्टॉल करके रख लिया है। उसके बाद एम सी टी टूल इसकी ज़रूरत पड़ेगी और ये जो स्कैटर फाइल है और फॉर्मेट कोड है ये इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये चार फाइल आ जाएगा। तो सबसे पहला काम है sp flash tool को आपको ओपन कर लेना है। sp flash tool को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है वो मैं बताता हूँ। तो sp flash tool हमारा ओपन हो चुका है। उसके बाद इसको ओके करेंगे तो ये रन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो आप देख सकते हैं डाउनलोड एजेंट फाइल है, इसको आपको सिलेक्ट करना है। तो चूज़ पे जाएंगे, चूज़ पे जाने के बाद आपको फोल्डर का लोकेशन देना है। तो डेस्कटॉप पे हम डेस्कटॉप के क्लिक करेंगे, उसके ऊपर जाएंगे, sp flash tool के अंदर जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ये M T K all in one जो डी एल फाइल है इसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद चूज पे जाना है। उसके बाद फिर से हम डेस्कटॉप के ऊपर सिलेक्ट करेंगे, Oppo A1 के फाइल में जाएंगे, Oppo A1 के स्कैटर फाइल को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। ओके, तो ये हमारा सिलेक्ट हो गया। अब सिंपली आपको एक बार चूज के ऊपर क्लिक करना है तो ऑथ फाइल ऑटोमेटिकली आ जाएगा, तो इसको भी आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फॉर्मेट में जाना है, फॉर्मेट में क्लिक कर देना है। ओके, तो आप यहाँ पे फॉर्मेट में जाएंगे, यहाँ पे मैनुअल फॉर्मेट प्लस में जाके यहाँ पे इसको आपको पूरा कैंसिल कर देना है, इसको भी कैंसिल कर देना है। उसके बाद इस फोल्डर के अंदर जाना है। ओके, फोल्डर के अंदर जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो Oppo A1 का Pattern फाइल है इसके अंदर आपको एक कोड मिलेगा, ऑल कोड यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला को Oppo A1 के कोड, सॉरी यहाँ पे इसको आपको कॉपी कर लेना है, पूरा इसको कॉपी करना है, कोई भी आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। कॉपी करके यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है, इतना सा काम। उसके बाद सेकंड कोड को भी यहाँ पे इसको कॉपी कर लेना है इस तरह से। ओके, यहाँ पे इस तरह से कॉपी करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, इसको भी पेस्ट कर देंगे। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे कोई कोड एरर तो नहीं आया। ओके, इतना सा काम आपको करना है। उसके बाद इसको हम क्लोज कर देते हैं। उसके बाद आपको एम सी टी टूल इसको आपको रन करना है। ओके, तो एम सी टी टूल को यहाँ पे रन किस तरह से करते हैं वो मैं बता देता हूँ। एंटीवायरस आपका डिसेबल होना चाहिए, इस टूल को आपको रन करने से पहले। ओके, तो लीप ड्राइवर अगर आपका इंस्टॉल नहीं है तो ये मसला करेगा, तो सबसे पहले लीप ड्राइवर को आप इंस्टॉल कर लीजिए। तो ऑलरेडी मैंने कर लिया है। ओके, तो टूल भी हमारा यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब मैं यहाँ पे डिवाइस मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। This PC के ऊपर प्रॉपर्टीज़ के ऊपर क्लिक करना है, नीचे आ जाना है, सबसे नीचे आपको मिलेगा। ओके, सबसे नीचे यहाँ पे मिलेगा डिवाइस मैनेजर का ऑप्शन। तो यहाँ पे पोर्ट पे आपका पोर्ट बनना चाहिए। ओके, तो ये मैंने आपको खोल के दिखा दिया। तो उसके बाद आपको यहाँ पे बाईपास के ऊपर क्लिक कर देना है, कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। तो जैसे आप बाईपास के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए इंस्टॉल ड्राइवर ओके बता रहा है। अब सिंपली आपको फ़ोन को यहाँ पे कनेक्ट कर देना है, वॉल्यूम दोनों की को प्रेस करके। तो एक ही बार में आपका पोर्ट यहाँ पे ले लेगा। पोर्ट लेने के बाद आपको क्या करना है वो मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। ओके, इसको आप मिनिमाइज भी कर दीजिए, यहाँ पे पोर्ट वगैरह शो करेगा वो आप चेक कर लेना। तो अगर आपको कुछ इशू आता है तो ऑप्शन में जाके पोर्ट भी चेंज कर सकते हैं। तो प्रैक्टिकली वीडियो है उसके ऊपर। ओके, इसके ऊपर तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, एक बार स्टार्ट देना है। स्टार्ट देने के बाद यहाँ पे फॉर्मेट ओके बताएगा तो आपका हो जाएगा। ऑलरेडी हमारा फ़ोन कनेक्ट नहीं है इसलिए ये नहीं हो रहा है, हमने जो है फ़ोन कनेक्ट नहीं किया है। तो ऑलरेडी मैं इस फ़ोन को जो है एफ आर पी रीसेट कर लिया है। ओके, Pattern, Pattern कर लिया है। तो एफ आर पी के लिए आपको पता ही है इमरजेंसी कोड आता है, तो वो आप देख लीजिए। इसका प्रैक्टिकली वीडियो बना दूंगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।